नमश्कार दोस्तों आप शभी का बहुत बहुत श्वागत थे दोस्तों अब आपका किश्मत बदलने वाले हैं जे दोस्तों आपको बता दें कि आपके कुंडली में सिद्धरों की बहुत ही शुभिषती बन रही है कुछ धन्योग और कुछ राजों का इशा निल्वान जिससे कि आपको धन कमाने की फरबल मोके मिलने वाले हैं जिसका आपको कई शमयों से इंतजार करते आ रहे हैं जिसका आपको कई मेहनों से इंतजार करते आ रहे थे जिसका आपको बिदा दे कि यह जो भी मोके आपको मिलने वाले हैं इन मोके को आप किशी के भी शाथ सेयर बिल्कुन ना करें क्योंकि ये आपके लिए अत्यन्त महत्पुन होंगी जिया दोस्तों आज का ये वीडियो आप शबी के लिए बहुत इलाबकारी रहने वाली है शाथी आपको वीडियो में बता जाने वाली हर एक छोटी दोस्तों आपको बता दें कि वो अंदर ही अंदर आप पर भी कोई बड़ा कारी कर सकते हैं आपको नुक्षान पहुचाने के लिए कोई शड़य दिना कर सकते हैं इसलिए आपको कौन से चिद्रों में शावधार रेनी क्या उशकता होंगी कौन सी बड़ी उपलब दियश आपको प्राप्त होने वाली है इसलिए वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें उच्छे पहले दोस्तों जोई वक्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन्से जय माताद लिखेगा गुरुजी का और मातारा व्क्त का शीर्द्वाद पराब करें तो जरूर लेकींगा और यादे आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने शांद ही बैल आइकन को प्रेश करके पाल पर परश लेंड कर एंदोस्तों वीडियो को प्रार्ण करतें दोस्तों किसी भी काम को करने से पहले उस बारे में गहरी जनकार जरूले आपको बदा दें कि इसे बहुत अच्छे नतीति आपको हाशिल होंगे घर में शुधार और नवी करण की योजनाएं बनेगी बच्चों को कोई उपलब्दी मिलने से उनका आत्मिश्वास पढ़ेगा तथा अपने फ्यूचर के प्रती और अधिक ध्यान देने का मन करेगा इसको प्राण दोसने यह श्मेगर आपकी सावधानी को लिकर बात करें तो दोस्तों अपने अनमशे खर्चों को सिमीत रखें क्योंकि यह श्मय जो है अचाना कि कोई बड़ा खर्चा आपके श्मने आशकता है प्रोप्टी अत्वा गारी श्मन्दित कोई भी लौन अपनी श्मता से अधिक नाने यह आपके लिए बैतर होगी मामा पक्षके साथ भी श्मन्दों को मजूद बनाई रखने के लिए आपका श्योग जर्ड़ी होगा और इसको प्राण दोस्तों यह श्मन्दों आपको बता दें कि पुराणी बातों को छोड़कर नई जीवन की तरफ देख पाना आपके लिए श्मन्दों हो सकता है और इसको प्राण दोस्तों यह श्मन्दों आपको बता दें कि दोस्तों रचनात्मक दथा रूची पूर्ण कारी में भी कुछ अपना श्म्यवतित करें इसे दोस्तों आपको खुशी मिलेगी मांशी ग्रूप से भी रिलेक्ष महसूद करेंगे यह शमय कुछ चुनोतियां भी आपके शामने आने वाली है प्रन्तु आप पूरे अत्मिश्वास दोवरा उन्हें शुलकार भी करेंगे और शबलदावीन में हाशील करेंगे बसरती दोस्तों हरे कारी में आपको शाधनी रखने की जरत होंगी यह अवर्ग किशी बात में आकर कोई गलत काम नो करें या पिर गलत मार्ग नो अपनाए दोस्तों यह शुमे आपके आपके पारस योजनाएं तो बहुत आएंगी या पिर बहुत योजनाएं होंगी इस बात को लेकर आप असमंजस में रहेंगे विरुद्यों की गतीद्यों को भी यह शुमे नदर्णदाज ना करें कटिन कामों को भी अशानिश्याब कर पाएंगे करीबी लोगों के साथ थोड़ा शोमे वर्दाव रखने की आपको आफशकता होंगी तो इन पर जोड़ द्योंदे और इसको प्रांत उस एश्में आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों आप वने व्यक्तितों और परणाली को और बहतर बनाने का प्रयास करते रहेंगे गर्ड़ इस्ततियां वैश्मे आपके लिए उत्तम है और आपके लिए बहतर पर आस्ततियों का निरमान कर रही है दोस्तों घर में किशी नवीन वस्तू की खरिदारी शमंदी कारी भी हो सकते हैं तथा कारी 104 रुप से संपन भी हो सकते हैं इनसी दोस्तों आपका आत्मिश्वास भी यह समय भढ़ने वाले हैं वेर्थ की गतिदों में अपना शमय नश्टना करें यह समय चल रहे उचित शमय का भरपूर सद्विप्यों करने का शमय होगा तो दोस्तों यह समय बिल्कुल भी भालतुजियों पर ध्यान ने दें और इन अपने महत्पुन कामों में ध्यान को केंदेद रखें आपको बता दें कि अपने किसी नईदी की शमय चीनदों की शला गलत भी शावित होँ सत्ती है पहतर होगा कि श्मय आपने कार्यों को शंपन करने का आप प्रहाश करें और उसकी प्रान दोस्तों यह समय जोएं दूस्तों आपक gagner चीन आपकी समय होगे पिसा खर्च कर रहे हैं या फिर मौज मस्तिक करने के लिए इस बात पर ध्यान दें और इसको प्राम दोस्ते यह श्मय आपके लिए श्मय होगे दोस्तों आपको बदा दें कि कि किसी समाजिक स्विश संता से जुड़ने तथा उश्मय अपना शयोग देने में यह श्मय आपको आशकता नहीं है ध्यान रखें कि आपके एहम की वज़े से आपके कुछ बंते कारी भी बिगड़ सकते हैं तो इस बात का ध्यान दखें शाथी दोस्तों भाईयों के साथ ही कोई मनुठा की स्थिती भी उत्पन हो सकती है समयदारी तता शांती पुर्ण तरिके से क काम लेने का प्रयाश करें इन से दोस्तों आप पस्तितियों को ठीक कर पाएंगे द्यारती अपनी पढ़ाई पर और धिध्यान दे यह आपके लिए बैतर होंगे और इसको प्राण दोस्तों में फिलाल आपके काम अशानी से हो रहे हैं आपको बदा दें कि आपके आजप पास शकारत्म गुर्जा भी यह में बनी हुई है फिर भी दोस्तों आप पस्तिति का पूरा फाइदा उतना नहीं उठा पा रहे हैं जितना आप सोच रहे थे खुद के जीवन के प्रती अधिक फोकस बढ़ाने की यह में आपको अशकता होंगी दूसरों की मदद करने से अपने काम को पूरा करना आपको यह में शिखना होगा और इसके प्रांदो से यह में अगर आपकी केरेट को लेकर बात करें अर्थात आपके वयशाय की तो दोस्तों वयपार्श्मंदी गतिद्यों का और अधिक परचार परशाच करना जरूरी है प्रवावशारी नए श सतल फर फाइदे की सतियां बन रही है फाइदे की अप्रेक्षा मेहनत भी आपको ज्यादा करनी पड़ेगी आपको बता दें कि दोस्तों कोई खास शपलता पो यह में आपको नहीं मिलेगी प्रन्तु आपकी भवश्मंदी उजनाएं शिकार्ट मग रहेंगी और भवश् या बहुत और थन्हें जरूदि की इसंवनसाओी में किसी नई काम के सुरुवात की है तो दोस्तों जल्द ही फाइदे के मौके भी मिल सकते हैं कोई ववशाय की आत्रा भी इसमें संभव हो सकता है किसी के साथ भी मिलकर कोई प्रोजेक्ट करना आपके रिशमें फायदी मसाबद होगा तो इन पर आप ध्यान देख सकते हैं और इसको फ्रांदों से यशमें आपके केरेट के लिए जिसमें होगे दोस्तों आपको बता दे कि गाल चत्र में शभी काम अच्छे तरीके से पूरिय होते जाएंगे लेकिन इस बात का ध्यान जरूर रखें कि किसी गलत सला आपके विजनस में परिशानी का कारन बर सकती है या पिर परिशानी को खड़ी कर सकती है इसलिए दोस्तों यश्में बहतर होगा कि अपने फेशले को प्राक्त बता दे नोकरी पैशा व्यक्ति भी ध्यान रखें कि किसी परकार की राजनीती में आप फंशकते हैं तो सतर करें और इसके प्रांदों यश्में अगर आपकी लब लाइब को लिकर बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों यश्में पती-पत्री के शमनों में कुछ मद्भेद रहेंगे परन्तु दूसरों से उम्मिद करने के बजाए अपने शभाव में ही बदलाव लाना आपके लिए जर्री होगा दोस्तों यश्में प्रेम शम्मदों में निद्ग्यां भी बनी रहेंगी और इसके उप्राण दोसरों यश्में आपके लब लाइब के लिए जीवन के लिए जीवन के लिए समनोंगी पारिवरों वैस्ता को लेकर पती पत्री के बीच कोई तक्रार भी रहे शकती है प्रंतु ये जो समय है आपके लिए च्छनिक ही रहेगी माहौल में फिर से सुधार भी आएगा तो दोस्तों चिंता ना करें और इसको प्रांद दोस्तों ये श्मी आपके लब लाइप लिए समोंगे आपको बता दें कि दोस्तों पती पत्नी आपसी सयोग दोबारा घर तथा वायुषाय संबंधी सभी कारियों को सुचारों रूप से संपन भी करेंगे तथा परिवार जनों के साथ दिनर तथा घूमने फिरने का प्रोग्रेम भी बना सकते हैं और इसको प्रांद और इसको प्रांद दोस्तों यसमी अतिदिक कारिभार की वेज़से भी थकान, सिर्दद और इन से जुड़ी परिशानियां रह सकती हैं टाइप इडिज वेक्ति भी अपने खानपन पर पूरा परेज रखें ये आपके श्वास के लिए बैतर होंगे इसको प्रांद दोस